अन्सुपर्वाइज वे में कोई भी चीज करी जाए तो परिणाम बुरा ही होने की उमीद करी जा सकती है आप ट्रेड्मिल पे अन्कंट्रोल वे में दो के जगे 5-6-10 km प्रती घंटे की रफतारे भागना शुरू करते हैं आपके स्टार्ट करने के चार से पाथ दिन के अंदर ही आप जिम में पांच किलो के जिगे सीधे 15-25 किलो ठाना स्टार्ट करते हैं इससे क्या होता है जो आपके हड़ियां कमजोर हैं आपका सारा लोड एक तो हड़ि कमजोर और उनकी वज़े से पूरे जोड़ों पे असर आने लगता है जोड़ों पे वेट आने लगता है के बीच में होती थी कहा जाता था घुटने में दर्द यानि इनसान बुजूर्ग हो गया है लेकिन अब लोगों के घुटनों में दर्द 25 सास लेकर 40 साल की उमरे में हो रहा है कई लोग ऐसे हैं जिनको घुटने मोड कर भी बैठने में इसी उम्र में प्रॉब्लम हो रही है आखिर क्यों ऐसा हो रहा है क्या हमारी डाइट गलत है या हमारी हड्या कमजोर हो रही है यही जानने के लिए इस वक्त मौजूद है अपोलो हॉस्पिटल में जोकी लखनो के आशियाना में इसी थे डॉक्टर सौरब जैन हमाई सथ मौजूद है बहुत स्वागत है हड्या कमजोर होने का कारण अगर हम बात करें तो वो है कॉमनली हमारी लाइफस्टाइल यानि कि आज की डेट में हर कोई भागदोड की जीवन जीता है सुबह 7 बजे 8 बजे अपने ऑफस के लिए निकलता है उसके बाद 8 या 9 बजे तक 9-10 बजे तक अपने ऑफस में आ जाता है हम डॉक्टरों की बात करें तो मैं भी साथ बजे निकलता हूं आठ बे तक अपने हॉस्पिल में आ जाता हूं धूप से जो वाइटमिन डी मिलता है कहां मिला रात में आठ बजे हम लोग आफिस से वापस निकलते हैं तब धूप कहा होती है और अगर बीच में निकलते भी ह अच्छा खान पान ना खाके अच्छे एनवार्मेंट को एक्सपोज ना होके और साथ ही साथ हमने क्या कर लिया और मुल्टिपल काडिक प्रॉब्लम्स और नेफ्रो प्रॉब्लम्स अलग तरह की बिमारिया आपके पसाथ हो गई अब आपका डॉक्टर जब आपको प्रेनर हायर नहीं करते हैं आप वो करना स्टार्ट करते हैं रिजल्ट क्या होता है अन्सुपरवाइज वे में कोई भी चीज करी जाए तो परिणाम बुरा ही होने की उमीद करी जा सकती है आप ट्रेट्मिल पे अनकंट्रोल वे में दो की जगे 5 किलोमेटर 6 किलोमेटर 10 किलोमेटर प्रतिगंटे की रफतारे भागना सुरू करते हैं आपके स्टार्ट करने के चार से पांट दिन के अंदर ही आप जिम में 5 किलो के जिगे सीधे 15 किलो 20 किलो ठाना स्टार्ट करते है इससे क्या होता है जो आपकी हड़ियां कमजोर है आपका सारा लोड एक तो जाने कि गदी साधारन भासा में इसका काम क्या होता है उपर वाली हड़ी और नीचे वाली हड़ी के बीच में कुशन की तरह काम करती है आप जब इसको लेके अनसुपरवाइज वे में बहुत ज़्यादा भागते हैं बहुत ज़्यादा एक्टिविटीज करते हैं जो की ट्रेंड वे में आपने नहीं सीकी तो क्या होगा? ये गदी कहीं ना कहीं से फट जाती है फटने की वज़े से क्या होता है? इसको यू समझे जैसे आपकी कोई shirt है गय उल्गले की अगर वो कहीं से फट जाए तो shirt को आप रोज पहनेंग उतारेंगे तो क्या होगा? वो फ और अर्थ्राइटिस और तेजी से प्रोग्रेस करता है इसी वज़े से जो आपने सवाल किया कि क्यों इतनी कम उमर में लोगों को नी रिप्लेश्मेंट का एडवाइस दिया जाता है क्यों कि वो प्रॉपर तरह से अपने घुटनों का अपने जोड़ों का अपनी शेहत का ध्यान नहीं रखते सही टाइम पे आप सही डॉक्टर के पास आएंगे तो बीमारी को डाइग्नोज किया जाएगा उसके प्रिवेंटिम मेजर्स बताया जाएंगे और अगर कोई सर्जिकल ऑप्शन है किसी चरह का जो आपके घुटने के लाइफ बड़ा सकता है तो इस पर आपको वो एडवाइज दी जाएगी सर आपके पास भी ओपीटी में क्या कम एज के लोग आएं हैं भी मैंने आज ही सवेरे जो तीन ऑपरेशन करें जिसमें से एक बच्चा मातर 16 साल का है जिसके घुटने का लिगमेंट टूट गया था स्पोर्ट के दौरान और साल भर से उसका ये डाइग्नोश नहीं बन पाया और ये केपन वेंडरी हेरें देर दूसरा जो बच्चा ऑपरेट करा मैंने जिसमें बच्चा ही कहूंगा क्योंकि वो 18 साल का है वो भी डेड़ साल से इस तरह अपने खुटने को खराब कर रहा था और तीसरा जो पेशन्ट ऑपरेट करा वो 32 साल का है सर एक आखरी सवाल अब सलह बता दीजे कि लोग क्या करें मैं मेरा तो यही सजेशन होता है हर किसी से जब मैं इस तरह के प्लेटफॉर्म की जूज करता हूँ कि हम अवेरनेस करें सबसे पहले और कोई भी टार्गेट आपको मिले टार्गेट मतलब आपका अगर वेट जादा हो रहा है आपकी सुगर कंट्रोल नहीं हो रही है आपको आपके हार्ट के डॉक्टर ने या सुगर के डॉक्टर ने वॉक करने के लेगा तो सुपरवाइस वे में तरीके से धीरे-धीरे उन अक्टिविटीज को बढ़ाएं एकदम से सड़नली एक ही महिने में चार किलो पांच किलो कम करने की कोशिश करेंगे तो आप अपने घुटने अपने कंदे अपने जोड़ों को खराब कर लेंगे और जब भी कभी कोई दिक्कत हो चाहे घुटना हो चाहे कंदा हो इस तरह की दिक्कते हो जो हलका फुलका दर्द आया उसको हलके मना लें, समय रहते ही सही चैलन के तुरू सही डॉक्टर को दिखाएं चाहे मुझे दिखाएं, चाहे किसी को भी दिखाएं लेकिन दिखाएं, ताकि वो प्रॉपर एवैलुएट करके आपको उसको अगर कोई ऐसी दिक्कत है तो हम लोग सर्जिकली ठीक कर सकते हो तो हम करें, क्योंकि जब एक सर्टेन टाइम निकल जाता है उसके बाद जब आप हेल्थ सिस्टम के पास आते हैं तो फिर घुटना इस लेविल तक खराब या कंदा इस लेविल तक खराब हो चुका होता है कि फिर हमारे पास रिप्लेश्मेंट के सवा कुछ आप्चन बचता नहीं मरीश को बताने के लिए तो ऐसी और जार्ड कारियम आप तब पहुंचाते रहेंगे तब तो जुड़े मेरे साथ मैं लखनो से अंजली सिंग राजपूत